नमस्कार, तो हम बात कर रहे थे बृहस्पति के मेष राशि वाले गोचर के बारे में जो 2023 में होगा। बृहस्पति 22 अप्रैल से 4 सितंबर तक मेष राशि में गोचर करेंगे, इसके बाद वो वक्री होंगे। तो मकर लगन वालों के लिए इसका क्या-क्या प्रभाव रहेगा, कौन-कौन से आपको रिजल्ट मिलेंगे और कहां पर आपको ध्यान रखना है। तो देखिए, मकर लगन के लिए अगर देखा जाए तो बृहस्पति आपकी कुंडली में 12वें घर के स्वामी हैं और आपकी कुंडली में वो तीसरे के भी स्वामी हैं और उनका जो गोचर हो रहा है वो हो रहा है आपके चौथे घर में। ऐसे में बहुत सारी यात्राओं के चांसेस आपके जरूर बनेंगे। ये समय में विदेश यात्रा हो सकती है। ये समय में घर का सुख काफ़ी अच्छा मिलेगा और परिवार के लोगों के साथ भी आप कोई यात्रा कर सकते हैं। ये समय में अधिकतम आपका जो फोकस रहेगा घर के कार्यों पर, परिवार से जुड़े हुए कार्यों पर रहेगा। कोई प्रॉपर्टी वगैरह का लेन देन कर सकते हैं। माता जी का अच्छा साथ आपको मिलेगा। घर परिवार के लोगों को आप देखेंगे कि वो बहुत ज़्यादा पूजा पाठ की तरफ ध्यान दे रहे हैं, वो स्पिरिचुअल हो रहे हैं, तो यहाँ आपको उत्तम सुख मिलने वाला है। अब ये बृहस्पति उन जातकों को सबसे ज़्यादा प्रभावित करेंगे जो लोग रिटायर्ड हैं, जो अपने घर पे ही रहते हैं अभी और कोई छोटा मोटा कोई जॉब करते होंगे, तो उन जातकों को सबसे ज़्यादा ये प्रभावित करेंगे और उनको सुख भी काफ़ी ज़्यादा मिलेगा। आपकी माताजी का स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, माताजी का सहयोग आपको उत्तम रहेगा। इसी प्रकार से आपके मन में बहुत ही ज़्यादा शांति की अनुभूति आप लोगों को होगी। अब अगर देखा जाए तो क्योंकि बृहस्पति 12वें घर के भी स्वामी बनते हैं, ऐसे में आपका अगर कोई ऐसा चांस बन रहा है कुंडली के हिसाब से विदेश यात्रा का या विदेश में सेटल होने का, तो आप विचार कर सकते हैं। इसके अलावा घर के कार्यों के लिए कुछ खर्चे हो सकते हैं और अगर आपके पास पैसे की कमी है तो आप इस समय लोन लेने का भी प्रयास कर सकते हैं घर के कार्यों के लिए। तो ऐसा आपको सजेस्ट नहीं किया जाएगा, पर फिर भी आपको कुछ घर के सदस्यों के लिए स्वास्थ्य संबंधी खर्चे करने पड़ सकते हैं। अब ये बृहस्पति क्योंकि तीसरे घर का भी स्वामी है और 12वें घर का भी स्वामी है, ऐसे में छोटी-छोटी यात्राएं और विदेश यात्रा होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसके अलावा आप सबसे ज़्यादा जो अपनी मेहनत करेंगे वो अपने जॉब के लिए करेंगे और घर के कार्यों के लिए करेंगे। ये बृहस्पति आपको काफ़ी अच्छे डिसीजन लेने के लिए प्रेरित करेगा आपके घर के कार्यों के लिए। तो घर के कार्यों को काफ़ी अच्छे से संभालेंगे। प्रॉपर्टी वगैरह के काम में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है और थोड़ी सी मेहनत जरूर आप लोगों को करनी चाहिए इस गोचर में। तो यहाँ से अगर हम इनकी दृष्टियों की भी बात करें तो इनकी सबसे पहले दृष्टि पड़ेगी आपके अष्टम भाव पे। अष्टम भाव पे जब इनकी दृष्टि पड़ेगी तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छी स्थिति क्रिएट कर रहे हैं। आपको पैतृक संपत्ति से बहुत बड़ा कोई लाभ हो सकता है। अगर आप मैरिड है तो आपको आपके इन-लॉज से काफ़ी फायदा हो सकता है। अगर आप अकल्ट रिसर्च या ऐसा कोई काम कर रहे हैं तो आपको उससे बहुत बड़ा गेन होगा।
ये समय में अचानक धन की प्राप्ति होना, अचानक आपको प्रॉपर्टी की प्राप्ति होना, ये सब हो सकता है। अगर आपका कोई विवाद चल रहा है प्रॉपर्टी को लेके या किसी भी प्रकार का कोई और अन्य ऐसी स्थिति चल रही है जहां पर आप बिल्कुल फंसे हुए हैं, तो उन स्थितियों से आप निकलेंगे और इसका सबसे बेटर रिजल्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो बृहस्पति का ये गोचर ओवरऑल आप लोगों के मन में तो शांति देगा ही देगा, आपको काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें और ऐसे सुख देने वाला है जिनकी उम्मीद आप कर ही नहीं सकते। अब बृहस्पति द्वारा अष्टम भाव को देखा जाना, आपकी लाइफ में जो परिवर्तन आने वाले हैं वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होने वाले हैं इन दौरान। इसके अलावा आपको कोई अगर दुर्घटना होती है, कहीं कोई चोट लगती है या कोई अन्य परेशानी आपको आती है, तो वहाँ पर बृहस्पति बहुत ज़्यादा रिलीफ आप लोगों को दे सकते हैं। अब यहाँ पर बृहस्पति आपको बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होने देंगे अगर किसी भी प्रकार की ऐसी कोई बात होती है। बृहस्पति सीधा सीधा दृष्टि डाल रहे हैं आपके टेंथ हाउस पे, तो जॉब मिलने की संभावना बहुत ज़्यादा रहेगी। जॉब में कोई ना कोई बड़ा परिवर्तन, कैरियर के लिए अगर कोई डिसीजन ले रखा है आपने तो वो आप क्रियान्वित कर सकते हैं, उसके हिसाब से आप आगे चल सकते हैं। ये बृहस्पति का गोचर आपको आपके बॉस के साथ सामंजस्य बनाने में, काम और घर के कार्यों के बीच में बैलेंस करने में, प्रोफेशनल करियर और आपकी जो मैरिड लाइफ है या जो आपकी फैमिली लाइफ है उसको बैलेंस करने में बहुत ज़्यादा भूमिका यहाँ पर निभा रहा है। तो ये बृहस्पति दोनों तरफ ही आपको फोकस रखेगा। आप उतना ही ज़्यादा अपने काम पर भी फोकस करेंगे, उतना ही ज़्यादा आप अपने जो घर के कार्य हैं उन पर भी फोकस करेंगे। तो बृहस्पति ओवरऑल बहुत पॉजिटिव रहने वाला है। आपका स्थानांतरण अगर आपके आसपास नहीं हो रहा, आपके घर जहाँ है, तो हो सकता है कि अब आपका जो ट्रांसफ़र है वो भी होगा। और ऐसे में बृहस्पति आपको उत्तम सुख देने वाले, घर का सुख देने वाले, तो हो सकता है घर से रिलेटेड कोई काम बने, आपको ज़्यादा से ज़्यादा समय अपने घर पर बिताना पड़ सकता है। ये समय ऐसा है जब चारों तरफ से आपको लाभ मिलता हुआ दिखेगा। बृहस्पति आपको सरकारी सहायता भी दिला सकते हैं। इसके अलावा आपके अपने गुरुजनों से बहुत ज़्यादा आपको सहायता मिलेगी। जो लोग किसी भी प्रकार से टीचिंग के प्रोफेशन में हैं, बैंकिंग के प्रोफेशन में हैं या इंश्योरेंस वगैरह इस प्रकार की जो फाइनेंशियल जो काम करते हैं, उनके लिए बृहस्पति बहुत ज़्यादा बेटर रहेंगे। इसी प्रकार से जो लोग कोई आध्यात्मिक क्षेत्र से जुड़े हुए हैं या इस प्रकार का कोई काम करते हैं तो उनको भी बृहस्पति पूरा पूरा यहाँ सपोर्ट कर रहे हैं। अब बृहस्पति यहाँ से देख रहे हैं बारहवें घर को, तो बारहवें घर को जब बृहस्पति देख रहे हैं तो जो भी खर्चे होंगे वो सही कार्यों के लिए होंगे, उत्तम कार्यों के लिए होंगे। ये समय में अगर बृहस्पति के आपको महादशा चल रही हो या अंतर्दशा चल रही हो तो विदेश जाने का आप जरूर सोचेंगे और ये यात्रा आपके लिए बहुत ही अहम रहने वाली है, बहुत बड़ा आपके लिए ये टर्निंग पॉइंट आपकी लाइफ का जाने वाला है। तो यहाँ पर बृहस्पति जब बारहवें घर को देख रहे हैं तो परिवार के कुछ वृद्धजनों और जो भी ऐसे लोग हैं उनकी तबीयत को लेके कुछ ना कुछ दिक्कतें आ सकती हैं।
आपको स्पिरिचुअल होते हुए देखा जा सकेगा। आप बहुत ज़्यादा आध्यात्मिक हो जाएंगे, आप भगवान में बहुत ज़्यादा आस्था रखने लगेंगे। अगर आप किसी प्रकार की साधना करने का, उपासना करने का कोई ट्राई करते हैं तो उसमें भी आप सफल रहेंगे। ये बृहस्पति आपके खर्चों को बहुत ज़्यादा बढ़ा देंगे, लेकिन इतना भी ज़्यादा नहीं कि आपको परेशानी में डाल दें। पर यहाँ आपको एक तरफ वो पैसा दे रहे हैं, एक तरफ आपके खर्चों को बढ़ा रहे हैं, तो यहाँ पर आपको बैलेंस करने वाले, वो आपकी ज़िंदगी को बिल्कुल बैलेंस करने वाले, आपके सुखों को बिल्कुल बैलेंस करने वाले। तो ये जो बृहस्पति का गोचर है काफ़ी उत्तम रहेगा आप लोगों को। और ये समय में आपको कहीं ना कहीं जॉब में सबसे ज़्यादा फायदा बृहस्पति का मिलने वाला है। तो जो लोग जॉब के लिए परेशान हो रहे हैं अभी, उनको ये देखना चाहिए कि उनके लिए बहुत ही उत्तम समय है। और बृहस्पति के इस गोचर में अगर आपकी जॉब लगती है तो लंबे समय तक वो आपकी जॉब रहेगी। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में भी हैं या बृहस्पति से रिलेटेड किसी भी फील्ड में हैं तो उत्तम आपको रिजल्ट मिलने वाले। यहाँ पे बृहस्पति का अगर देखा जाए तो बृहस्पति ओवरऑल एक स्थायित्व देने वाले हैं आपको आपके करियर के हिसाब से। और इस गोचर में जो आप डिसीजन ले लेंगे वो डिसीजन आपके लिए बहुत ही कारगर साबित होंगे आने वाले समय में। तो इस गोचर में जो भी डिसीजन आपके जाने वाले बिल्कुल सही जाने वाले हैं फ्यूचर के लिए। इसी प्रकार से आपको ये देखना पड़ेगा आपके बृहस्पति आपके चार्ट में कहाँ पर बैठे हैं और उस हाउस के स्वामी कौन है, तो ये सब आपको चेक करना ही चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर चौथे घर में आपका कौन सा प्लेनेट बैठा है, ऑलरेडी अगर किसी के चार्ट में कोई भी ग्रह बैठा होगा तो उसका भी प्रभाव पड़ेगा। अब यहाँ क्योंकि देखिए अभी Rahu गोचर कर रहे हैं, तो Rahu गोचर कर रहे हैं तो इस वजह से Rahu का प्रभाव भी आपको कहीं ना कहीं विदेश यात्रा की तरफ आकर्षित करेगा। तो ये कुछ प्रभाव हम कह सकते हैं कि आप लोगों को मिलने वाले हैं जब बृहस्पति का गोचर मेष राशि में होगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।